आपको तो पूरी टीम को लीड करना चाहिए, इवन मिनाक्षी सबसे बेस्ट हैं अभी तक, फिलहाल कल क्या होगा यह नहीं पता, कल यह खराब करेंगे तो मैं रेकॉर्डिंग मोड में बोलेंगा, कि खराब कर रही है, कि आपसे यह उन्हेंद करेंगे, ठीक है? क्योंकि मैं जम के बढ़ाई भी करता हूं और जब उतारना शुरू करता हूं तो बढ़िया से उतारता हूं इसलिए इसलिए आपको एक मोटिवेशन डेवन से होना चाहिए कि हमें बेस्ट करना है, यह जिस दिन आगया ना अपने आपसे कि मेरे कुमिनाक्से से अच्छा ब बहुत बोलना है या फिर महेश अच्छा बोलना है बस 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 इतना है हो जाएगा कि मत पूछ अब कुछ लोग यह सोच लिया कि नहीं मेरे कुछ बोल नहीं नहीं तो फिर तो उसका कुछ नहीं बसकता ठीक है जल्दी आईए, मोबाइल चेंज कर लिजे पापा को आज हूँ नहीं तो उसका i speaker साब करवाईए कुछ तो करवाईए जल्दी है नहीं तो फिर मुश्किल होगी हो आज हम फिर से 20 का target करेंगे यानि कि 20 functions के बारे में और हम लोग बात करेंगे सो आज 20 करते ही हम लोग 40 के चले जाएंगे सबसे पहले मैं कुछ ऐसे functions के बारे में बात कर रहा हूँ जो इस से शुरू होता है किस से इस से शुरू होता है इस इस तो अगर मैं आपसे यह पूछता हूँ इस यूर मोबाइल तो क्या answer होगा यस वाग खतरना 35 जा रुपे हमने लगाया आप यस बोल रहा हूँ बिल्कोल यह नहीं होना चाहिए ना नो बोलना चाहिए यस बोल रहा है खतरनाक और विनाप्षी आपसे यह उमिद लेखा नहीं आप देखोंगे मेरा है या नहीं तो यस पूछाओ बोल दिया कि तो बैमानी वाले वात है इतना तो समझ में आ गया कि या तो answer yes होगा या तो answer no होगा तो same है कि कुछ 6 function है जो is से शुरू होता है और उसका answer true होता है या false true मतलब yes और false मतलब no ठीक है तो एक number है suppose यहां पे लिखा होगा और एक text भी यहां पे लिखा होगा ठीक है एक number है और एक text है सो मेरा question है एक function का नाम है is number अगर मैं बोलता हूँ is number मैं पूछा हो क्या यह एक number है तो प्रेणा क्या होना चाहिए yes मतलब true और false answer आपको yes no में ने देना है true false में देना है true या false true very good उसी तरह से each text एक function है equals to each text और मैं पूछता हूँ मेनाक्षी is this true or false false क्योंकि यह number है text नहीं है लेकिन देखो अगर मैं इसको track करता हूँ तो यह प्रेणा के बारे में बता रहा है कि यह number नहीं है और इस text में यह प्रेणा के बारे में बता रहा है कि text है कैसे पता चलेगा कि यह किसके बारे में true बोल रहा है इस पे double click करोगे तो वह cell को highlight कर देता देखा आपने यानि ये true कहां से आ रहा है तो ये प्रेड़ना के वज़ा से आ रहा है ये false कहां से आ रहा है ये 25 की वज़ा से आ रहा है यानि reference क्या है d1 का और यहां even का है right उसी तरह से एक function होता is odd और एक function होता is even is odd this तो ये true होगा या false होगा true हो जाएगा is even true होगा या false होगा false होगा is blank Amardeep जी is blank true होगा या false होगा false होगा true होगा ये true होगा ये blank है मैं इस cell के बारे में आपसे पूछ रहा हो कि blank है की नहीं है तो true होगा न कि blank है लेकिन अगर मैं यही बात कुछता हूँ is blank इस cell के बारे में ये पांच और एक होता है इस है मितलब है क्या नहीं है मैं पूशता हूं क्या JEFF प्रेड़नह स्कश्रावार है या नहीं है यति अधवेस्ट मोझण Ensuite आ जब किसी दी functions या formula को आप किसी गलग parameter देते हूँ या सही से नहीं लगाते हूँ तब वो error देता हूँ जैसे example के लिए मैंने लिखा PRERN ने प्रेर्ना-minapc into Mahesh divided by Amardir इसका क्या answer होगा भही plus minus जो भी mathematical operations number के होते हैं text का तो होता नहीं कि यह confuse होगया हमारा Excel और आपको एक return दिया value so that is error उसी तरीके से कई सारे errors होगे जब आप कुछ गल्टी करोगे यह तो एक example था बट कई सारे ऐसे example होगे जब आपको कोई result नहीं आके कुछ error आएगा error हमेशा hash से शुरू होता है इसमें नहीं आते है इसमें नहीं आते है इसमें नहीं आते है एक सिकेट एक case और लेते हैं या कुछ और आएगा error आएगा क्योंकि odd और even number के होता है यह सुनने में tell लगता है but है नहीं न तो यह error आएगा error एक और condition में आसकता है जैसे हम आमना लिख रहे है और हमने ब्रैकेट से वह नहीं लिखे जैसे हम लोग प्रोसीट करेंगे तो आपको समझ में आने लेगा कि errors आते है इसको आगे यूज करेंगे जब एक प्ले वाले बच्चे को बोलोगा कि A सीखो B सीखो आप आगे चलके अंग्रेजीब में बात करोगे उसको थोड़ी ना समझ में आता है अभी आप Excel में प्ले वाले वाले बच्चे के लेबल पे होगे अभी 1 में भी नहीं है पहले जितने भी हम basic function पर रहे हैं पहले सिर्फ समझेंगे कि इस function से होता क्या फिर होती है इसकी application part फिर होती है इसकी application वाले में पता चल जाएगा या जैसे आपने बिल्कुल सभी गोला किया तो सब दिखी रहा error है नहीं हमें दिखी रहा है कि यह odd है लेकिन जब बड़े बड़े database पे काम करोगे 10 लाग data कहां कहां check करने जाओगे error है वहाँ कुछ formula हमने set कर दिया वह अपने आपके error अगर होगा तो यह देतेगा output something like so implementation हम बाद में सिखे हो पहले हम बिल्कुल basic चीजे हैं अभी जो कुछ भी कर रहा है बट यह बहुत important इसलिए हो जाता है क्योंकि इसके बिना advance नहीं है क्योंकि advance में इसी को use करे आज आप अंग्रेजी बहुत अच्छा बोलते हो ऐसा थोड़ी कि आपने 26 letter पढ़ा नहीं होगा बचपल में एकदम बिना 26 letter का 5-6 letter पे शुरू कर गए और खूब अंग्रेजी बोलना शुरू आपने भी पढ़ा होगा 26 letter अब उस 26 letter का implementation कौन कितना कर रहा है जो जितना कर रहा है उसकी energy उतनी अच्छी है ठीक है सो यह 6 function समझ में आया है कि यह सारे is वाले functions जो है सारे i is से शुरू होता है और यह just आपसे answer जो actual answer यह true or false में देता है कभी जब इसका parameter ही गलत दे जोगे आप किसी function में parameter ही आपने पास सही से नहीं कर रहा है तो वो error भी दे सकता है ठीक है सो यह clear हो गया सबको पटापट से एक बार explain करे विगास जी इसको explain कीजिए अब 15 मिट तक आप सोचना पर पैर चिक करना पर जूते का हो निकालना इतना लेट क्यों करते है फट से बोलो ना यह पढ़ चोके हो अचा आपने देखा reaction time कितना होता पहले ऐसे किये फिर ऐसे किये अगर वीडियो मोड में recording करके मैं दिखा हूँ तो आपको फुट भी अपने उपर से नहीं मतलब आप पढ़े हुए आपको तो बस बोला और शुरू हो जाना चाहिए पहले तो फंदर वीश मेर्ट तक यह चस्मा ठीक करेंगे जो तेक शूज लिखा लेंगे वो शूज काउ ठीक करेंगे यह से थोड़ी नहीं होता है फंदर के वेड़ी नहीं होता है बहुत पाता है यह से शुर – सबस्ते श्यूज करें प्रीक झेनल टीक शूज करेंगे देर्ट यह चसएट उस पर dalके कहले फेर्ट भी यह चस्ए शफ़ा करें भी रागवनos पर क्रीक हो ब्तायका वहां पर फार्श बता है किसी जो होता है और बॉण पर इसके भूब जाला के रहर आते है कि आपको बोलता है पहले तो पहले तो ऐसे-इसे करो दें है तो फ़ला से सोचो और ठीशन ठीक करेंगे उसके बाद आशन करेंगे इसके फूल से तरीकला है परहा हुआ है तो reaction time बढ़ाओ इतने में तो बोलेगा thank you for coming call you back नहीं जो कि कभी जंदिवी में call करेगा इने company इतना reaction time बढ़ाओ अब समझ रहो आपको इसलिए डाट पढ़ रही है क्योंकि आप पढ़ चुके और इतना reaction time date है अभी मैं बोलोगा तो मिनाक्षे भी तुर्थ बोल देगी reaction time fast होना चाहिए थोड्स बढ़ोगा इतम slow mode में रात्ती आप ठीक है clear हो गया प्रेक्टिस करो बोलने का आप कम बोलते हो इसलिए आपका रेक्शन टाइम इदम से खराब होते जा रहा है बोलने की कोशिज करो गर में भी प्राक्टिस करो बोल बोल के प्राक्टिस करो किसे क्या होता है एकदम पकरो यहां टूडे से लेके यहां तक पहुंचा दो पूरा लागता है जब यह वाला शुरू करो तो यहां से शुरू करो बोलो बार बार बोलो बोलेंगे तो क्या होगा कि हमारा इंट्रव लेकिन दुसरे दिन से उमीद हमारी बढ़ जाती है। आप तो कितनी बार पढ़ चुक है यह चीज आप से कितनी बार पूछ चुक है। तब भी पर आप 15-10 सकेंड इन्हों ने इसी सोचते हुए लगा दिया। तो यह वाला चीज नहीं है। क्विक बोला करें। और आप दोनों को फिर में बता रहो कि कब तक चलेगा ऐसे राहूल और शुगं। तो आप मेनत कीजें पिछे से। राइट। इस नंबर, इस टैक्स, इस और, इस इवन, इस ब्लैंक, इस एरन। किसी को डाउट है। आगे बढ़े। इसके बाद देखिए, एक फंक्शन होता है, जिस फंक्शन को हम लोग बोलते हैं, लेट, राइट और मिट। मतलब होता है लेट से, राइट मतलब होता है राइट से, मिड मतलब होता है कहीं से भी। मिट मतलब कहीं सबीं, इस case में Excel वाले में मिट का मतलब कहीं सब्सक्राइब जैसे example के लिए आपको ध्यान से देखिएगा, कि मैंने लिखा है Mr. Rajkumar इसमें कितने word हैं, तीन word हैं, तीन word है ना, अगर मेरे को इस पूरे में से सिर्फ Mr. निकालना है तो left का मतलब होता है left से अभी हमने बता है अगर मैं left करूँगा तो एक text मांगता है तो मैंने text दे दिया, number of character मांगता है अगर मैंने one दे दी तो left से एक letter उठा लेगा बास समझे हैं अगर मैंने one को two कर दिया तो left से दो लेटर उठा लेगा ऐसा मत सुचिएगा कि दूसरा उठाएगा दो और दूसरे में फर्क है यह दो लेटर उठाएगा यहां से चार कर देंगे तो चार लेटर उठा लेगा ठीक है तो left function क्या करता है हमें total number of character निकालता है जितना आपको चाहिए एक given cell में से या given text में से सेल इसका उल्टा होता है राइट इक्वस तो अगर राइट लगाओ गया तो text मांगेगा इसमें से अगर मैं one करता हूं तो एक लेटर उठा लेगा और अगर मैं त्रीन करता हूं तो क्या उठाना चाहिए अगर मैं कुमार चाहिए तो मैं कितना चाहिए होगा तो लेट और राइट समझ में आया एक इंट्रेस्टिंग बहुत और भी है अगर आपने लेट लगाया अगर आपने राइट को कोई इंटिमेशन नहीं दिया कि राइट से कितने लेटर उठाने है तो अटोमेटिकली वह राइट मुस्ट लेटर उठा लेगा तो क्या उठाएगा आप अब आती है मिड की बारी इक वस्टू मिड में टेक्स पहले होता है तो टेक्स तो तीनों में था उसके बाद ध्यान देगी यह कहता है स्टार्ट कहां से करना अगर मांग लो राज निकालना है सपोज मिस्टर निकाल लिया कुमार निकाल लिया तो राज ही तो निकालना ह तो राज के case में starting position क्या हुआ देखो mister का 2, 1 space, 3, 4, तो starting point क्या हुआ हमारा, 4, तो start number का मतलब समझ में आ गया सबको, उसके बाद होता है number of character, कितने character उठाना या, 3, तो यह हुआ कि चवधे नमर से शुरू करो, 3 letter उठा लो, तो राजी तो बचा, तो यह रहा राज, समझ भाएं, एक example और लेते हैं, miss, prerna, क्या निखते हैं, joshi, prerna joshi, तो prerna आप ही बताओ, prerna निकाल के, ताकि हमें कुछ prerna मिले, क्या आप सीखे, meet, पहले text, उसके बाद, five, उसके बाद, six, कोई बताएगा, इसमें क्या गलती है, six आएगा, six आएगा, तो prerna बताइए कि, five क्यों आएगा, और six क्यों आएगा, space भी तो count होगा, miss का चार, एक space मतलब पांच, prerna चटे नमबर से सुरू रहा, इसके पांच नहीं, six, समझ वाएगा, फक्का, ओके, रहूं, इसमें से miss निकालना है, miss निकालना है इसमें से, left से लिक लेगा, तो left, text, comma, one, miss में one कहां से आगा, miss में तो चार लेटर है, four डालोगे न, तो one क्यों डालोगे, four डालोगे न, जो सी भी निकालना है आप ही को round, left, right, mid, कौन सा function लगे है, right, very good, text, select करने में कितना, one, very good, तो left, right तो किसी को समझ में आता है, बीच वाले में maximum लोग फस्कते हैं, इसलिए एक एक एक्जाम पर और लेट है, यह लिखा हुआ है, आनन जी ठाकूर, क्या लिखा है, आनन जी ठाकूर, सिर्फ जे आई निकालना है, अमर्दिक, सिर्फ जी निकालना, जी आई, मिट करके, 7, टेक्स एक्स नहीं सेलेक्ट करना, सबसे पहले देखो, जो यहाँ पर आपको सिंटेक्स देता है, जो रेफरेंस आपको देता, अगर उसको छोड़ दिया, तो जिंदगी मैं एक्जाम नहीं सीख पाई, सबसे पहले देखोगी है, इस पे कम से कम मैं फिलाल, एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे, साथ, आठ, आठ बार यूज कर चुको, फिर भी आप 7 बोलोगे तो गलग बार, इतना बार थो रही ना कोई चीश सिखाए गागा, टेक्स पहले बोलना, तो पहले टेक्स तो सेलेट करो, उसके बार 7, उसके बार 2, सही है, बिल्कुल परफेक्ट है, बात समझ भाई, एक जने से और कुछते हैं, महेश जी, महेश निकाली, जाए, तो तो तभी लगेगा, या तो आखरी वर्ड होगा, या तो पहला बीच का, में आपको मिड लगेगा, उसके बार, देखो, सिंटेक्स को देखा करो, अगर आपको आधवांस सिखना है, तो अभी तो बेसिक चल दा है, एडवांस में तो पूरा सिंटेक्स का ही ठेल होता है, और बिना सिन टेक्स का रट्रिटिफिकेशन करेंगे, तो नहीं होपायरा, क्या है सब्से पहले, एक स्टेप परमा डालेंगे तो अपने आप यह बोल्ड हो जाता है कि आगे क्या करना है नहीं तोरह लंबा किनना करें अबर इड़ों फड़ बात नहीं ट्वेल्ट शिक्स ठीक है हमें विकास जी जोसी में से सिर्फ जोस निकालना आई खतम करना जोस जोस चलो और हलका कर देंगे निकले प्रेवना जोसी में से जोष जोस मतलब उमंग एक वस्टू मेट जोब कहीं से मतलब बीच से थोड़ा सा पाट भी हम उठा सकते हैं एक वस्टू टेक्स सेलेट कर लिया मेट के बाद दो दो क्या बात और फिर जोस है हां तुम निकाल किया रहे पहले यहीं बता तो क्वेश्चन क्या समझे पहले वहीं बता तो हमें पता है तुम कौन से दुनिया में रहते हो क्लास में रहते हैं यह खावों की दुनिया मेरे हमने फोर क्यों लिया यह बताईया तो पूरा फ्लाट स्क्रीन है कोई कर्वोब नहीं है कुछ लिए यहां पर मेरे को राज निकालना था तो मैंने यहां पर फोर लिया न तो क्यों लिया तो यहां दो क्यों बता रहे हो जब आप मिड लगा रहे हो और इस टेक्स को सलेट भी करवाया उसके बाद आपने दो किस खुसी में किया नहीं यह जाना चालता है आप लोग ने बता ना थोड़ा इंका भी ब्रेंग की बति जलाना परें तो पंद्रा बोले तो दो क्यों बोला आपको आपको आपसे हुआ पंद्रा हजार में बता दो जार दोगे तो हम आपका इसी छोड़ देंगे जब पंद्रा होगा तो हम दो क्यों बता रहें यह मेरा क्वेश्चन तो पंद्रा बताओ ना बास समझ वाया अच्छा चल्ड़ आगे अभी भी आपसे और पुछे और फिर पंद्रा के बाद पांच हो जाएगा जोश एक एक तो जोश आ जाएगा जिसको जोश रहेगा इतना गंदा आप मतलब वह देते हो तो यह भी पता कि एक क्या होता है चार क्या होता कभी दो बोल रहे कभी पंद्रा बोल रहे एक बोल रहे अच्छा खासा जोसिला आदमी भी थंड़ बढ़ आएगा आपको देखके आइसा एसा आंसर देते हो वह भी गल्ट ही है ने बताऊ मत हमें पता है ने कि देखो मैंने क्या बोला था हम कमजोर हाथ को पकरते हैं इनका दिमाग रहता है नहीं पता हूं जोष निकालना यह टीपس मतलब इतना छोटा फंक्शन में भी आपका दिमाग ली जनता है कुछ चीजे तो थोड़ा सा मतलब मेंटेन करो अभी तक में मिड के ओपर कम से कम 5-6 एक्जामपल दे चुके हैं अब फिर भी आप अभी कभी एक बोलते हो कभी दो जो मन से निकल रहा है वो बोल देगा इसलिए बोला था का आप इस बैच में पिछे क्या करवाया था अब लगता जो साय हां में टेक्स सेलेक्ट करेंगे उसके बार फुर्टीन अगर आप चौदा को बतला फुर्टीन बोल दो तो आपका क्या घट जाएगा हिंदी वर्ड का ज्यादा यूज मत करो हिंदी लेंगवेज में परा रहे हैं चौदा तेरा बारा एक रास्तरा उन्नेस यह सब क्या है थोड़े से इंग्लिश वर्ड का यूज करो पुटीन बोल दो नहीं आपको नहीं पता है कि यह सारे वर्ड आपके लिए कितना खतरनाक होगा आगे चलके जब आप इंट्रेव्यों जोंगे बोले मोबाइल नमर बोलोगे तो बोलोगे नाइन आठ दस फिप्टीन बारह अब बिचारा सुनने वाला कंफ्यूज की बोल क्या रहा है एक सेमिलर चीजे बोलने चाहिए देखो मोबाइल नमर भी बताने का एक तरीका होता है कभी भी किसी को मोबाइल नमर बताओ तो दो-दो रिजिट करके बताओ कभी कंफ्यूज नहीं हो कि डवल नाइन वन जिरो फॉर फाइट डवल टू एक दम से सुन जाए अब डवल नाइन बता के फिर नाइन थी एट बोल दियाता तक मैं दो बोल रहा है तो कुछ शीजे होती है जो कहीं न कहीं आपको सीखना पड़ेगा और सीखने से पहले disciplines discipline discipline का मतलब होता है कि class में हो तो class ही में रहो आप class से बाहर चले जाते हो तीसरी दुनिया चौथी दुनिया में राते हो वास समझ में रहा है तो class में अगर double मौका मिला है तो class ही में रहो तो एसा थोड़े नहोंगे कि sir मैं तो advanced कि समझ गया तो फॉर्टीन हो गया कि फॉर अब आया ओसी एक ओसो था अब ओसी आगया अब सोचो कि आपका कॉंटिंग कितना गरबर है अब क्या होगा अब थाटीन होगा चलो फाइनली मिल गया लेकिन इतना मौका थोरी न मिलेगा उता आपसे मैंने पैसे खाया हैं इसलिए इतना बरदास कर रहे हैं इंटर्विवाला थोरी न बरदास खाएगा उन तो बोलेगा बहुत अच्छा किये सर आपाए लेकिन बहुत जल्दी आपन तो राहूल को समझ में आ रहा है, तो आप भी इसी तरह से आपको भी सुनना पड़ेगा, इसलिए कान, नाक, मुह, सब्चिस खोल के बढ़े, आईए, हमने अभी 6 फंक्शन और 39 फंक्शन करें, एक और फंक्शन अभी कर रहे हैं, जिसका नाम है एक्जैक्ट, क्या है, एक् को कंपेर किया जाता है, इसमें, अगर दोनों वैल्यू सेम होगा, तो ट्रू, नहीं तो फोल्स, अलाकि एक्जैक्ट को यहां नहीं, यहां पे पढ़ो, क्योंकि यह सारे आंसर्स ट्रू फोल्स में आ रहे थे, मेजरली, नहीं, तो एक्जैक्ट को भी हम उसी के साथ पढ लिखा है, only because, दोनों सेम है, no, तो जब आप एक्जैक्ट करोगे, यही देखो, syntax आता है, text1, text2, text1, text2, तो answer क्या आ जाएगा, false, अगर मैंने दोनों को सेम कर दिया, तो क्या answer आ गया, true, तो दो text को ही compare में करता है, दो values को करता है, यहां पे 10 लिखा, और यहां पे 12 लिख लिखा, और यहां पे hash लगा दिया, तो false, लेकिन इसको भी हम at the rate कर दे, तो true, समझगा है, exact, तो is वाले 6 होगे, जो true and false में देता है, एक और होगे आपके पास, exact, जो true and false में answer देता है, इसके अलाबा, left, right, mid का मतलब होता है, कि एक given text में से, जितना चाहिए, आपको left से उतना आप निकाल सकते हूं, ठीक है, और right में जितना right से चाहिए, उतना निकाल सकते हूं, नहीं, आनन्द में से andy निकालना है, आनन्द में से andy निकालना है, आप ही बताएंगे, अमर्जीत, left से, text select करेंगे, fine, मैंने पूछा क्या था यही बता देजी, आनन्द को निकालना है, हम तुरी न पूछेते, andy निकालना, मतलब question सुना नहीं दो, क्या नाम है बिटा, तो मेरे पापा का राम से यह, मतलब question तो सुनो पहले, नहीं, मेरे example बहुत unique होते, recording mode में समोगे तो पागल हो जाओ, लेकिन हो नाम, समझना, भाव नहों को समझना, मैं पूछ रहो, end निकालना पाला, end निकालना, mail मतलब, मैं तो आनन्द निकालना, यह कुन सी बात हो, नहीं, अब बताओ, left तो नहीं लेगेगा, क्या, meet, okay, text select करेंगे, कोई नहीं बोलेगा, एक आदमी का अलावाद, दोसरे का आवाज नहीं आना थी, इतना थो टाइम नहीं लगे अगे निम आपका mathematics इतना कमजोर नहीं, बस समझने में लगता है को कुछ गरवड़ा, है, तीन, तीन, त्री, कॉमा, त्री, मिनाक्षी सही आई गलत है, ठीक है, प्रेर्ण, ठीक है, अब आप बोल दियो, ठीक होगा, नहीं, समझ भाए, एक आखरी क्वेश्चन, भी पूछी लेता हूं, सिर्फ ना निकालना है, ये वाला, प्रेर्णा में से ना, आप दो में से कौन निकाल सकते हो, बताओ, आप दोलों में से, आप निकाल सकते हो, पक्का, ना निकालना याद रखना, ना, ना जी वावा ना करते न, वो वाला ना, ये, देखो, रेड कर दिया, जो निकालना ह टेक्स लेने के बाद नाइन लेंगे देन टू क्या हो गया कुछ काउंटिंग गरबर है देखो फिर से बढ़ यहां से काउंट करूंग निसका चार एक स्पेस पांच फिर चार पांच और चार नो दसमें जगह से शुरू हो रहा है तो यह काउंट करना बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप मेंट फंक्शन अप्लाई करते हैं ठीक है क्लियर हो गया है सो हमने कितना कवरब किया है तो पीशे 21 प्लस 10 31 हो चुका है बट अभी 10 मिनट और क्लास लेंगे हैं ठीक है वैसे 10 से 11 ही तो अभी हम वेरोज़गार है ग्यारा बुज़े वाले बैच के लिए तो थोड़ा सा टाइम आपको एक्स्टा दे ले और थोड़ा टाइम से स्टार्ट भी होना चाहिए थोड़ा पास दस मिट ले थोड़ा है तो कोसिस यही हो जाए कि शार्प 10 ओक्लॉक या 10 फाइव तक तो स्टार्ट होई जाना च चलते हैं कुछ आपको चीज दिखाता हूँ उसके बाद हम आगे बात करेंगे आप लोग जितने भी लोग हो दस बज़े वाले ग्रूप में हो ना ठीक है वीडियो तो मैं आपको देता ही हूँ प्लस देखो इस तरह के आपके लिए देखो बना के रखें मतलब यह कहते हैं कि चारो तरब से आपको फायता देना अब यह देखो कि इसमें से चार फंक्शन के बारे में हमने जिक्र किया हुआ इसमें विद एक्स्प्लानेशन देखो रेंड के बारे में जिसको सुनाई नहीं परता है वो दिखाई तो देगा तो देगा तू गेट रेंडम नमर बिट्विन 0 टो 1 इसमें यह भी लिखा ह है इंडेस्माल एक्सेक्ट वन मालो सुनाई नहीं देगा तो देखाई तो देगा कितना हमने विवस्था कर रखा आपके लिए उसके बाद भी आप बहाने मारते हो नहीं किसर फोन कराब हो या दोल जला जया नहीं यह सब नहीं चाहिए बस हमें आंसर चाहिए तो देखि इसमें से कोई भी नहीं हुआ है तो इसी चार फंक्शन को टार्गेट करेंगे एक है कॉन कैटिनेट एक है फैक्ट दूसरा इसक्वाइबूर चौथा पावर चीक है सो हम लोग चार फंक्शन है एक का नाम है कॉन कैटिनेट एक का नाम है SQRT एक का नाम है पावर और एक कौन सा था फैक्ट यह चार फंक्शन के बारे में थोड़ा देखते है कि क्या है Concatenate का मतलब होता है Combined करना, Concatenate का क्या मतलब होता है Combined करना जैसे मांन लो कि मेरे पास लिखा हुआ ABC 456 उसके बार at the rate of gmail.com फिलाल ये एक और देखते है 5467 ऐसा एक टेक्स मेरा है जो ये है एक टेक्स है जो मेरा ये है एक टेक्स मेरा ये है अब मेरे को boss ने बोला कि इन तीनों को मिलाके आपको एक email id create करना या तो फिर से type करो या तो concatenate लगा लो concatenate मतलब होता है combine करना equals to concatenate text1 मतलब ये text2 मतलब ये text3 मतलब ये समझ माई हैं? एक और example लेते हैं जैसे मैंने लिखा P-R-E-R-N प्रेर्णा जोशी 7777 at the rate of yahoo.com आज कल तो कोई यूज करता ही नहीं है फिर भी तो माल लो एक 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 जामपल में हम लोग ये ले रहे हैं अगर हमने concatenate लगाया तो text1 मांगेगा text2 मांगेगा and text3 मांगेगा so you will get the answer but अगर आप चाहो इसके और भी तरीके हैं क्या है? इसके एक और तरीके हैं उसको विध्यान से देखना एक symbol होता है end end होता है न? तो आप कहोंगे ABC end 456 end ये वाला से ये तीनों मिलाके एक बन गया फिर से दिखाया equals to this इसमें कोई functions या formula अपलाई नहीं कर रहे हैं मैं symbols का यूज कर रहा हूँ नहीं symbol यूज कर रहा हूँ चले फोरा और आगे बढ़ते हैं SQRT का मतलब होता है square root ठीक है जिसको root अंडर भी बोलता है ठीक है so actually क्या होता है कि 16 का 4 होता है 9 का 3 होता है 25 का 5 होता है ये सब होता है 4 का 2 होता है नहीं चेक करना है तो चेक करो SQRT जो याद हो 16 का कितना होता है 4 होता है 25 का क्या होता है 5 होता है बढ़तेज है आप और इसका क्या होता है इसी के लिए बना है ये कि जब आपके पास complicated और बड़े numbers हो और उसका square root निकालना हो और आप mathematical कुछ calculation कर रहे हो तो इसे में हमारे लिए square root उतना ही time लेता है जितना छोटे में लगता है समझ भाया है सेम होता है power पावर के अंदर दो parameter पास करवाना होता है इसमें देखो एक ही था कि किसका square root निकालना इसमें होता है 2 किस number का कितना power तो 2 का power 2 मतलब क्या 4 आंसर आगया 2 का power 4 अब बताओ कितना 16 मतलब 2 का power 4 का मतलब हुआ 2 x 2 x 2 2 x 2 जितना power उतनी बार उसी तरीके से मैंने बोला 2 का power 20 24 400 आप समझ रहो 2 x 2 x 2 x 2 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 1 x 10 आप समझ आता है ये तो मेरे कोई आता आप आईजा नहीं कि सहार बराचान mathematics तो हम तो mathematician होते ये तो Raktification है mathematician वाला नहीं है हम तो ऐसे भी science में biopay student है ठीक है तो लेकिन एक ये जो number मिला है पता है ये unique number है इतने ही रोज होते हैं, टोटल नमबर ओफ रोज हमारे पास इतना ही होता है, 10,48,576, यह कभी देखा है निचे जाते हैं? हाँ, फर्स्ट क्लास में हमने बताया था, मैंने सुचा फर्स्ट क्लास में मैंने पढ़ा था सर, बच्पन में, ठीक है? समझ भाया? So, टोटल नमबर ओफ रोज कभी आप से पूछा जाएगा, तो यू कैन जस आंशर दिस, 10,48,576, उसी तरीके से, अगर मैं आप से पूछू, टोटल नमबर ओफ कॉलम्स, टोटल नमबर ओफ कॉलम्स, यह ABCD जो होती है, इह कहां जाके खतंच, टोटल नमबर ओफ रोज तो पता चल गया, तोटल नमबर ओफ कॉलम्स होता है, पावर, तु का पावर 14 होता है, इतने होते हैं, 16,384, कितने होते हैं, 16,000, अगर किसी वज़ा से आप भूल गए, तब देखो ये ट्रांगल आपको नजार आ रहा है, ये ट्रांगल, इस पे क्लिक करोगे, तो R for rows, C for columns, दिख रहा है को नहीं है, 10,48,576 R, 16384 C, C means column, दिखा, ये यहाँ पे, जहाँ पे A23 लिखा है, वही पे, आया, तो ये भी ए एक तरीका होता है, पता करने का, तो फिलाल मैं तो power बता रहा था, नहीं, power के बाहने थोड़ी सी चीज़ें recall होगे, अगर आप से पूछा जाएगा total number of rows, या total number of columns, तो कोई तूछेगा तो भी, नहीं तूछेगा तो भी, कम्सकम पतात हो, एक आदमी से मैंने पूछा 10 मे या 12 में क्लास के बाद की कितने रो होता है, कि सर खतमी नहीं हो, मैंने बहुत ट्राइ किया था, अभी ये बताओ, वो बैचारे, कुछ दिन ट्राइ किया होगा, एकाद घंटे तक नीचे गया होगा, एरो दबा के फिर देखा, कि सर ये तो खतमी नहीं होता है, इसका ओवियसली, कि अगर आपकी कैप सिटी चार रोटी के है, छे रोटी करें है, उल्टी होगी, दस्त होगी, इसलिये, लेकिन बहीं मजदूर वाले की कैप सिटी नहीं होता है, जो GMA में करते हैं, उसके तो अबने कैप सिटी है, तो हमारी Excel की कैप सिटी फिलाल यही है, कि इ तो इस्वेल सर्वर ठीक है चलो यहां तक समझने आ गया हमें अब आते हैं पावर के बाद फैक्ट का मतलब फैक्टोरियल निकालना होगा यह तीनों के तीनों जो फंक्शन है यह मैथमेटिकल फंक्शन है स्कॉयर रूट निकालना पावर निकालना एफ़ेसीटी से आंजर आता है लेकिन कोई आप लोगों में से मैथमेटिक्स के स्टुडेंट होंगे तो साइथ पता होगा कि फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है तो फैक्टोरियल का मतलब होता है कि किसी भी नम्मर का फैक्टोरियल का मतलब होता है उस नम्मर को डिक्रीजिंग या इन्क प्रोसेस और यह हुआ फंक्शन के थे तो विएसली क्या हुआ अच्छा जो भी हो फिलाल यह चार समझ में आया यह चार सब को समझ में आगया किसी को पर डाउट है पावर मतलब टू दी पावर टू किस नंबर का कितना पावर जितना पावर रहेगा उतनी बार मल्टिप्लाई करना पनेगा अगर मैंने पावर वाले में एक्जांपल दिया आपको मांगो कि वन की पावर हंडेड तो क्या होगा इसका अंसर और रहुम को कितनी भी राई गुना रोगए तो फोटन ही रहेगा ने तो वन की पावर हंडेड मतला वन को हंडडेड वार मल्लिप्लाई हंडेड क्या एक करोड度 horizon कि अंपलाई करना पर वन ए deed好好 इंसर आइगा तो पावर कैता कि किस नंबर का तो मैंने बोला दो 2 का, power । 3, 2 का power 3, मतलब 2 into 2 into 2, so that is our power, 8, समझ जो आगे? प्रिकाज जी? चैसे ना, नाट्स में अग्जाभी, इस लखी है, उपर अला थे, तो गिए फ्रे पावर 2, ऐसे एक्समें शुन ही करचे है? Word में? उसको superscript वोलते है, word में होते है, यह superscript, और सवसcript ठीक है, so overall हम लोग 14 के उपर पहुंच चुके हैं, कितना 14, ठीक है, ठीक है, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, कौन के तनेट, फेक्ट, एस्क्वाइर रूट पावर हो चुका है, क्या, जाना है, जाना है, जाने वाले को क्वों लोग साता है, ने, आप निकलिए, सब लोग निकलिए, आज इतना ही रखते हैं, 14 रखते हैं, तो पीछे का 21 और यह 14, 35 हो गया, इसको लेकिन याद करना है,